नमस्कार दोस्तों, मैं दिव्या, आज आपके लिए लेकर आई हूँ सुभद्रा कुमारी चोहान की लिखी कहानी अभी युपता मजिस्टेट मिस्टर मिश्रा की अदालत में एक बड़ा ही संसनेदार मुकदमा चल रहा है अदालत में खूब भीड रहती है मामला एक 20 वरस की युपती का है जिस पर बैरिस्टर गुपता के लड़के के गले से सोने की जंजीर चुराने का अपराद लगाया गया है एक तो वैसे ही किसी इस्तरी के अदालत में आते ही न जाने कहां से अदालत के आसपास मनुश्यों की भीड लग जाती है और यदी कहीं इस्तरी सुन्दर हुई फिर तो भीड के विशे में कहना ही क्या है आदमी इस तरह तूटते हैं जैसे इन्होंने कभी कोई इस्तरी देखी ही ना हो इसकी अत्रिक्त मज़िदार बात या भी थी कि बैरिस्टर गुपता स्वैम इस मामले में गवाही देने के लिए अदालत में आये थे बैरिस्टर गुपता शेहर के मशूर बैरिस्टर हैं शेहर का बच्चा बच्चा उन्हें जानता है सरकारी अफसर उनके घर जुआ खेलते हैं शहर में कहीं नाच गाना हो तो उसका प्रवंद बैरिस्टर साहब को ही सौपा जाता है शराप पीने का शौक होते हुए भी वह कलवारी में कभी नहीं जाते कलवारी स्वैम उनके घर पहुंच जाती है सरकार दरबार में उनका बहुत मान है और पब्लिक में भी क्योंकि सरकारी अफसरों से किसका काम नहीं पड़ता बैरिस्टर साहब हैं भी बड़े मिलंसार पब्लिक का काम बड़ी दिल्चस्पी से करते हैं इस प्रकार के कामों में वह बहुत व्यस्त रहते हैं और दूसरे कामों के लिए उन्हें फुरसत ही नहीं रहती मुकदमा शुरू हुआ अभ्युकता की ओर से कोई वकील न था वह गरीब और आसहाई थी सरकार की ओर से 300 रुपए मासिक पाने वाले कोड सहाब पैरवी के लिए खड़े थे बैरिस्टर गुपता ने अपने बयान में कहा मैं अभ्युकता को एक अरसे से जानता हूँ यह शहर में भीक मांगा करती थी करीब एक महीना हुआ एक दिन मैंने अपने मकान के पास कुछ गुंडों को इसे छेड़ती देखा मुझे इस पर दया आई उन गुंडों को भगा कर मैं इसे अपने घर ले आया और जब मुझे मालूम हुआ कि इसका कोई भी नहीं है तब खाने और कपड़े पर इसे अपने घर पर बच्चों को संभालने के लिए रख लिया पंदरा दिन काम करने के बाद एक दिन रात को या यका यक गायब हो गई दूसरे दिन मैंने देखा कि बच्चे के गले की सोने की जंजीर भी नहीं है तब मैंने पुलिस में इत्तिला दी बाद में पुलिस ने इसे मैं सोने की चेन की गिरफतार किया और मुझसे चेन की शिनाक्त करवाई मैंने वैसी ही पांच चेनों में से अपनी चेन पहचान ली अदालत की टेबल पर रखी हुई चेन को हाथ में लेकर बैरिस्टर गुपता ने कहा या चेन मेरी है मैंने खुद इसे बनवाई थी बैरिस्टर गुपता का बयान खत्म हुआ मजिस्टरेट ने कंभीर स्वर में अभियुकता की योड़ देख कर पूछा तुमको बैरिस्टर सहाब से कुछ सवाल करना है अभियुकता के चेहरा तम-तमा उठा वा तिरसकार सूचक स्वर में बोली जी नहीं, सवाल पूछना तो दूर की बात है मैं तो इनका मुँ भी नहीं देखना चाती अभियुकता की इस निर्भीकता से दर्शकों के उपर आश्चरे की लहर सी दोड़ गई सबकी आखें उसकी ओर फिर गई बैरिस्टर गुपता की ओर भी लोगों का ध्यान विशेश रुप से अकडशित हुआ उनके मुँ से एक प्रकार की दबी हुई असपष्ट मरमर ध्वनी से निकल पड़ी मुकदमे में और भी रंग आ गया अब तो लोग अधिक ध्यान से मुकदमे की कारवाई को सुनने लगे बैरिस्टर गुपता की बातों का समर्थन पुलिस के दूसरे गवाहों ने भी किया एक सराफ ने आकर कहा मेरी दुकान से सोना लेकर बैरिस्टर सहब ने मेरे सामने ही एक सुनार को बनने के लिए दी थी एक सुनार ने आकर बयान दिया या चेन बैरिस्टर साहब के लिए मैंने ही अपने हाथ से बना कर उन्हें दी थी। तफ्तीश करने वाले थानेदार ने बतलाया कि किस प्रकार उन्होंने अभ्युक्ता का पता लगाया और किस तरह चेन मांगते ही उसने या चेन अपनी कमर से निकाल कर दे दी। थानेदार ने या भी कहा कि अभ्युक्ता इस चेन को अपनी मा की दी हुई बतलाती है जिससे साफ मालूम होता है कि अभ्युक्ता बहुत चालाक है सरकारी गवाहों के बयान हो जाने के बाद अभ्युक्ता से मजिस्ट्रेट ने पूछना शुरू किया तुम्हारा नाम चुड़नी पती का नाम मैं कुमारी हूँ अच्छा तो पिता का नाम मैं नहीं जानती मैं जब बहुत छोटी थी तब या तो मेरे पिता मर गए थे या कहीं चले गए थे मैंने उन्हें देखा ही नहीं मेरी मा ने मुझे कभी उनका नाम भी नहीं बतलाया औ अब तो कुछ दिन हुए मेरी मा का भी देहान थो गया। कहते कहते अभ्युक्ता की आँखे डबडबा आएं। दोनों हाथों से अपना मुझ ढख कर वस सिस्कियां लेने लगी। दर्शकों नई सहानु भूती पूरवक अभ्युक्ता की ओर देखा। किन्तु कोर्ट इंस् पूछा तुम्हारा पेशा क्या है। मैं मजदूरी करती हूँ और जब काम नहीं मिलता तब भीक मांगती हूँ। अभ्युक्ता ने कहा। मजिस्टेट ने प्रेश्न किया। रहती कहां हो जहां जंगें मिल जाती है। तुमने बैरिस्टर गुप्ता की घर नौकरी की थी जी हां या चेन तुमने उनके बच्चे के गले से चुराई। चेन को हाथ मिलेकर मजिस्टेट ने पूछा। अभ्युक्ता ने बैरिस्टर गुप्ता की ओर देखा। उसकी इस द्रस्ची से घरणा और क्रोध टपक रहे थे। फिर उसने मजिस्टेट की ओर देखकर धरत से कहा मैंने जंजीर चुराई नहीं वा मेरी ही है। या सुनते ही बैरिस्टर गुप्ता के मुझ से व्यंग पूर्ण उपहास की हलकी हसी निकल गई। इस व्यंग से अभ्युक्ता का चेहरा शोप से और भी लाल हो उठा। उसने विशिप्त क्रोध के स्वर में कहा मैं फ तुम बैरिस्टर सहाब के घर से रात को भाग गई थी। कुछ शण के लिए अभ्युक्ता चुप सी हो गई। आहा तकमान उसके चेहरे पर तड़ा पुठा फिर कुछ सोच कर वह गंभीर स्वर में बोली। जी हां मैं बैरिस्टर सहाब के घर से भागी। पहले जब इन् दिखा कि बैरिस्टर सहाब की खुद की नियत ठिकाने नहीं है, वह मुझे अपनी वासना का शिकार बनाने पर तुले हुए हैं। धीरे धीरे वह मुझे हर तरह की लालश दिखाने लगे और धंकियां देने लगे। एक दिन इसी तरह की छीना जप्टी में उन्होंने मेर ये सोनी की जंजीर देख ली थी, इसलिए चोरी का जूटा इलजाम लगाने का इन्हें मौका मिला। मैं चोरी के डर के मारे कभी जंजीर को गले में नहीं पहनती थी, सदा कमर मिखों से रहती थी। अभ्युकता का बयान सुनते ही अदालत में सन्नाटा चागया, किसी को भी उसके बयान में किसी तरह की बनावट ना मालूम हुई। बैरिस्टर सहाब के प्रती घ्रणा और अभ्युकता की और सहानभूती की भावों से दर्शक समाज का हिरदय ओत्प्रोत हो गया, सभी दिल से चाहने लगे कि वा छूट जाए, प्रंतु कानूनी कठनाईयों क सोच कर सब निराश से हो गए, चेन उसकी होते हुए भी भला बेचारी इस बात का सबूत कहां से देगी कि चेन उसी की है, सफाई की पेशी का दिन आया, आज तो अदालत में दर्शकों की भीड के कारण तिल भर भी जंगे खाली न थी, प्रतेक चेहरे पर उत्सुपता च कौन जाने क्या होता है, कहीं बेचारी की चेन बिछने और जेल भी भेजी जए, यह नयायाले तो किवल नयाय की धोंक के लिए ही होते हैं, नयाय के नाम से सरासर अनयाय होता है, अदालतें धनवानों की ही हैं, गरीबों की नहीं, इस प्रकार की अनेएक आलोचनाएं काना क्या तुम इस बात का सबूत दे सकती हो कि यह चेन तुम्हारी है जी हां क्या सबूत है तुम्हारे कोई गवा है मेरा सबूत और गवा वही चेन है अभियुक्ता ने चेन की और इशारा करते हुए कहा सबने संदेश उचक सिरह लाया कुछ ने सोचा शायदिया लड़की पा दूंगी मजिस्टेट के इशारे से कोड साहब ने चेन उठाकर अभ्युकता की हाथ में दे दी चेन दो लड़ी की थी और उसके बीच में एक हिरदय की आकार का चोटा सा लॉकेट लगा था जो उपर से देखने में ठोस मालूम पड़ता था प्रदू अभ्युकता ने उसे इस तरह दबाया कि वा खुल गया उसे खोल कर उसने मजिस्टेट साहब को दिखलाया फिर बोली यही मेरा सबूत है या मेरे पिता की तस्वीर है मजिस्टेट ने उत सुकता से वा लॉकेट अपने हाथ में लेकर देखा और देखते ही रह गए लॉकेट के अंदर एक बीस फाइनल में पढ़ते थे उनके मैस की महराजिन बुढिया थी इसलिए कभी कभी उनकी नातिन भी रोटी बनाने आ जाया करती थी उसका बनाया हुआ भोजन बहुत मधूर होता था वा थी भी बड़ी हसमुक और भोली धीरे धीरे वा उसे अच्छी अच्छी चीजे देने लगे छिप छिप कर मिलना जुलना भी आरंब हुआ वा रात के समय बुढिया महराजिन और उसकी नातिन को उसके घर तक पहुचाने भी जाने लगे एक रात को वा लड़की अकेली थी चान्नी रात थी और वसंती हवा भी चल रही थी घने व्रक्षों के नीचे अंधकार और चान्नी के टुकड़े आंख मिचानी खेल रहे थे वहीं कहीं एकांत इस्थान में उन्होंने अपने आपको खो दिया कॉलेज बंद हुआ और बिदाई का समय आया उस रोती हुई प्रेसी को उन्होंने एक सोने की चेन मैं फोटो वाले लौकेट के अपनी यादगार म या उनका अंतिम मिलन था उसके बाद वा उस कॉलेज में पढ़ने के लिए नहीं गए क्योंकि वहाँ लौक लास नहीं था वा धीरे धीरे उन सब बातों को स्वपन की तरह भूल गए किन्तु आज इस लौकेट ने उनके उस प्रणय के परिनाम को उनके सामने उन्होंने सोचा तो क्या या मेरी ही इतने मिलौकेट उनके हाथ से चूट कर टेबल पर खट से गिर पड़ा उसकी आवाज से वा चौंक से पड़े दर्शक भी चौंक उठे मजिस्ट्रेट ने सिर नीचा किये हुए कहा अब्युकता निर्दोश है उसे जाने दो या कहते हुए वा तुरत उठकर खड़े हो गए जैसे न्याइधिश की कुर्सी ने उन्हें काट खाया हो धन्यवाद